तो यार लास्ट क्लास में हमने chapter number seven seven point one two three तीन एक्सरसाइज के टॉपिक कर लिए थे। लास्ट क्लास में भी मैंने आप लोगों को बोला था कि आप लोग जो मेरे चैनल पे अपलोड है ना उसको जाके लाजमी देख लेना, जो बुक की एक्सरसाइजेज हैं उनको सॉल्व कर लेना। बुक में समझ लो हर किस्म का आपको Permutation Combination का सवाल मिल जाएगा। बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन बुक में मौजूद हैं, आप अगर उनको सॉल्व कर लोगे और जो मैंने थ्योरी करवाई है आपको पता हो तो आपके सवाल आसानी से निकल जाएंगे। आज हम स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह प्रोबेबिलिटी। अच्छा, जो प्रोबेबिलिटी है वो सेवन पॉइंट फाइव थोड़ी मुश्किल है, एमसीक्यूज़ में इतनी आती भी नहीं है, आ, लेकिन जो कुछ क्वेश्चंस आते हैं वो मैं आप लोगों को बता दूंगा किस तरीके से वो आते हैं। सबसे पहले आ, जो टॉपिक है ना प्रोबेबिलिटी का और जो उसमें डिफरेंट कॉन्सेप्ट हैं उनको ज़रा देख लेते हैं। अच्छा, एक बात मैं पहले स्टार्ट में बता दूं, ये मैं यूट्यूब पे भी अपलोड कर ही रहा हूँ वीडियो, कि एक और भी स्टूडेंट था मेरे पास, तो वो कह रहा था कि सर डिफरेंट टॉपिक्स के मैंने आप लोगों को एमसीक्यू सॉल्व करवाए हुए हैं, तो कुछ टॉपिक थे वो कह रहा था सर उसके भी एमसीक्यू सॉल्व करवा दें, और अभी भी स्टूडेंट ने बात बोली। तो मैं एक चीज़ अभी से आप लोगों को क्लियर कर रहा हूँ कि मैं ज़्यादातर चीज़ें करवाता हूँ। अगर आप देखो तो काफ़ी एमसीक्यूज़ अपलोड हैं, डिफरेंट पास पेपर्स अपलोड हैं, बोर्ड एग्जाम के अपलोड हैं, और साथ साथ मैं यहाँ भी बताता रहता हूँ कि यार इस तरह करना है आपने। तो अपनी हैबिट ये बनाया करो कि जो आपको मटेरियल मिल जाए ना उसको खुद भी आपने प्रैक्टिस करनी है। ये हैबिट नहीं बनाया करो कि यार जो भी चीज़ है बस आप हमें सॉल्व करवा दें, हम उसको देख के याद कर लेंगे। वो करने से ये होगा कि जो एमसीक्यूज़ मैंने करवाया वो आपको याद हो जाएगा, नए एमसीक्यू सॉल्व करने का तरीका नहीं आएगा आपको। तो अच्छा स्टूडेंट वही होता है जिसको अगर टीचर मटेरियल प्रोवाइड करे तो वो खुद सॉल्व करे, उसके बाद उसका काम होता है कि वो टीचर से जाके पूछे। तो आप लोगों को जो मैंने पीडीएफ दिया हुआ है आप लोग उसको सॉल्व करो, कहीं मसला हो रहा है तो ग्रुप में पोस्ट करो, आप किसी से पूछ लो, अगर कोई नहीं गाइड कर रहा तो मैं आपको गाइड कर दूंगा। एक और बात, ग्रुप पे कुछ ऐसे स्टूडेंट भी हैं जो बहुत ही मुश्किल एमसीक्यूज़ कर रहे हैं, एनईडी तो क्या वो नस में भी नहीं आ रहे होते हैं, तो अगर कोई ऐसे एमसीक्यूज सेंड करता है तो मैं इग्नोर कर देता हूँ, सिंपल सी बात है, उनको देखने की भी ज़रूरत नहीं है, टाइम ज़ाया करने वाली चीज़ें हैं। तो जो मैंने मटेरियल प्रोवाइड किया है वो उनको सॉल्व कर लो अगर लाइफ ईजी रखनी है। अगर मुश्किल रखनी है तो आपको बहुत मटेरियल मिल जाएंगे, आप हर जगह से सॉल्व करने बैठ जाओ और फिर टेंशन में बैठे रहो क्या करना है इसके अंदर। खैर टॉपिक पे आ जाओ आप। तो सबसे पहले कॉन्सेप्ट हम ज़रा देखते हैं कि प्रोबेबिलिटी होती क्या है, फिर हम देखेंगे निकालना किस तरीके से। देखो प्रोबेबिलिटी का कॉन्सेप्ट ये होता है कि आपने किसी भी चीज़ को आ, ये चीज़ मेजर करनी होती है कि उसके होने के कितने चांसेस हैं, या आप ये भी बोल सकते हो उसके ना होने के कितने चांसेस हैं। और रियल लाइफ में आप ये वर्ड जो है ना चांसेस, ये भी आप यूज़ करते हो। अच्छा, इसी तरह ऑड्स एक वर्ड होता है, वो भी यूज़ किया जाता है कि यार इस चीज़ के कितने ऑड्स हैं, कितने आ, क्या चांसेस हैं कि ये चीज़ हो सके। और आप प्रोबेबिलिटी भी बोलते हो कि इस चीज़ की प्रोबेबिलिटी क्या है, कहने का मतलब आ, इसके होने के चांसेस कितने हैं। फॉर्मूला इसका क्या होता है, प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला ये होता है कि आप ऊपर लिखते हो नंबर ऑफ फेवरेबल इवेंट्स। मैं ज़रा इस फॉर्मूले को आप लोगों को समझाता हूँ, पहले मैं लिख देता हूँ number of favourable events divided by टोटल सैंपल पॉइंट्स आप कह दो। ये बहुत फैंसी लैंग्वेज है, लेकिन मैं आपको ज़रा मतलब समझा देता हूँ, आपको समझ आ जाएगी बात। जो फॉर्मूले की इंग्लिश लिखी हुई है वो मैटर नहीं करती। हाँ, मैंने कहा जो मटेरियल है वो मेरा काफ़ी है और ज़रूरत नहीं है, मैंने बहुत दफ़ा एक बात बोली हुई है। अच्छा, तो प्रोबेबिलिटी में होता ये है कि सबसे पहले कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं वो आप लोगों को आनी चाहिए, वो ज़रा हम समझ लेते हैं। सबसे पहले एक वर्ड आप लोग काफ़ी सुनते होंगे प्रोबेबिलिटी में आ, के एक्सपेरिमेंट, ठीक है। तो एक्सपेरिमेंट को रैंडम एक्सपेरिमेंट हम कहते हैं। तो रैंडम एक्सपेरिमेंट होता क्या है कि आपने कोई भी एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया, चाहे वो जो क्या कहते हैं कॉइन है उसको आपने टॉस किया या जो डाई है उसको आपने फेंका, कोई भी एक्सपेरिमेंट आपने परफॉर्म किया और उसका जो आउटकम आ रहा है वो आपको कंफर्म नहीं है। जैसे अगर मैं डाई फेंकता हूँ, मुझे नहीं पता डाई, यार वो जो लूडो आप खेलते हो ना, तो उसमें जो छक्का जिसको हम बोलते हैं, तो उसको कह रहे होते हैं हम। तो अब मुझे नहीं पता मैंने डाई फेंका है उस पर वन आ रहा है, टू आ रहा है, फाइव आ रहा है, मुझे नहीं पता। तो इसको आप कहोगे रैंडम एक्सपेरिमेंट, जिसमें आपको ये ना पता हो कि आउटकम क्या आ रहा है इसका। इसी तरह अगर मैं कोई कॉइन है उसको मैं टॉस करता हूँ तो मुझे नहीं पता हेड आ रहा है या टेल आ रहा है, मुझे आउटकम नहीं पता, तो इसको आप रैंडम एक्सपेरिमेंट कहते हो। दूसरी एक टर्मिनोलॉजी पढ़ोगे जिसको हम कहते हैं सैंपल स्पेस। सैंपल स्पेस ये होता है कि आपके कितने आउटकम आ सकते हैं। जैसे अगर मैं डाई फेंकूंगा तो या तो वन आएगा या टू आएगा या थ्री फोर फाइव सिक्स, आपके पास यही आउटकम आ सकते हैं, इन छः के अलावा और कोई आउटकम नहीं आ सकता। इसी तरह जब मैं कॉइन जो है उसको टॉस करूंगा तो मेरे पास दो ही आउटकम है, या तो हेड आएगा या टेल आएगा, इसके अलावा तो कोई आने के चांसेस नहीं है ना। तो ये पूरा सैंपल स्पेस होता है कि आपके पास क्या क्या आउटकम आ सकता है। एक और वर्ड आप पढ़ोगे इवेंट। इवेंट क्या होता है? इवेंट होता है सैंपल स्पेस का सबसेट। जैसे आ, एक इवेंट मैंने बोल दिया कि आपने डाई फेंका और आपके पास इवन नंबर आ जाए। इवेंट क्या है कि आपने डाई नंबर डाई फेंका और आपके पास कोई भी इवन नंबर आ जाए। अब इवन नंबर तीन तरीके से आ सकता है, या तो टू आ जाए या फोर आ जाए या सिक्स आ जाए, ठीक है। तो इवेंट क्या होगा, जो पूरा सैंपल स्पेस है ना, सैंपल स्पेस था वन से लेके पूरा सिक्स तक, अब उसमें से कोई भी आपने दो नंबर या तीन नंबर इवेंट कह लिए। इसी तरह आप बोल दो कि इवेंट एक क्या है कि ऑड नंबर आ जाए, मतलब वन आ जाए, थ्री आ जाए या फाइव आ जाए, ठीक है। तो जो सैंपल स्पेस है ना पूरा, उससे कोई भी आप सबसेट उठा लो, उसको आप इवेंट बोल देते हो, ठीक है। ये कुछ टर्मिनोलॉजी हैं जो काफ़ी आपको प्रोबेबिलिटी में नजर आएंगी। सैंपल स्पेस, एक्सपेरिमेंट और इवेंट, ये तीन तो आपको एटलीस्ट पता होनी चाहिए। प्रोबेबिलिटी किसी भी चीज़ की आप निकालते कैसे हो? आ, अगर मैं आपको बोलता हूँ कि यार आप प्रोबेबिलिटी निकालो कि जब मैं डाई फेंक रहा हूँ और मेरे पास नंबर टू आए, क्या चांस है इसका? तो प्रोबेबिलिटी किस तरह निकालोगे आप? आप सबसे पहले डिनोमिनेटर में लिखोगे टोटल सैंपल स्पेस। अच्छा, सैंपल स्पेस में जो आपके पास आते हैं ना उनको सैंपल पॉइंट्स कहते हैं हम। जैसे सैंपल स्पेस है ना वन से लेके सिक्स तक, तो वन को सैंपल पॉइंट बोलोगे, टू को सैंपल पॉइंट बोलोगे, इस तरह पूरा बोलते हैं। तो आप ये देखोगे सैंपल स्पेस में कितने एलिमेंट्स हैं। अगर आप डाई फेंक रहे हो तो कितने आउटकम आ सकते हैं, छह outcome, one two three four five, total छह आउटकम आ सकते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं आ सकते। तो अगर मैं आपको बोलूं प्रोबेबिलिटी निकालो कि आपने डाई फेंका, इसको इंग्लिश में हम कहते हैं डाई रोल किया आपने, और आपके पास नंबर वन आ जाए, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या है? तो सिंपल कॉन्सेप्ट है, आप सबसे पहले डिनोमिनेटर में लिखोगे कि टोटल आउटकम क्या आ सकते हैं। तो आप डाई फेंकोगे तो टोटल छह ही आउटकम आ सकते हैं, इसके अलावा तो कुछ नहीं आ सकता, ठीक है। नीचे आप लिखोगे टोटल, ऊपर क्या लिखोगे, जो इस इवेंट को फेवरेबल कर रहे हैं। अब मुझे बताओ वन कितने तरीके से आ सकता है? वन एक तरीके से आ सकता है। ऐसा तो नहीं है ना कि डाई के ऊपर तकरीबन तीन से चार वन है, नहीं, वन एक ही लिखा हुआ है, एक ही दफा आएगा। तो आप अगर डाई को फेंकोगे वन एक ही तरीके से आ सकता है, वन को और कोई केस फेवरेबल नहीं कर रहा, तो आप लिख दोगे वन। तो वन आने की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, वन अपॉन सिक्स। इसी तरह अगर मैं आपको बोलूं थ्री आने की प्रोबेबिलिटी, वो भी वन अपॉन सिक्स होगी, क्योंकि टोटल आउटकम सिक्स है और थ्री कितने तरीके से आ सकता है, एक ही तरीके से आएगा, और तो कोई डाई के ऊपर थ्री दो दफा तो नहीं लिखा हुआ ना, एक ही दफा लिखा हुआ। अच्छा, इस तरह अगर मैं आपको बोलूं कि आप मुझे प्रोबेबिलिटी बताओ कि मैंने डाई रोल किया, ठीक है, और आपके पास कोई इवन नंबर आ जाए, ये सारी एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है, इवन नंबर आ जाए तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी? इवन नंबर आप, अच्छा टोटल आउटकम कितने हैं? टोटल आउटकम तो छह ही होंगे, जब एक डाई आप फेंकोगे छह आउटकम आएंगे। इवन नंबर को कितने केस फेवरेबल कर रहे हैं? आप जब एक डाई फेंकते हो तो इवन नंबर कितने तरीके से आ सकता है, या तो टू आ जाएगा, या फोर आ जाएगा, या सिक्स आ जाएगा। इसका मतलब इस इवेंट को कि इवन नंबर आना, इसको कितने केस फेवरेबल कर रहे हैं? तीन केस फेवरेबल कर रहे हैं। टू आ गया, फोर आ गया या सिक्स आ गया, वो इस इवेंट को फेवर कर रहा होगा। तो तीन इसके आ, केसेस हैं जो इसको फेवर कर रहे हैं, तो आप अपने क्या लिख दिया, थ्री लिख दिया ऊपर। तो थ्री अपॉन सिक्स क्या होता है, वन अपॉन टू। और ये सेंस भी बनती है, जब आप डाई फेंकोगे तीन इवन नंबर होते हैं, तीन ऑड होते हैं, तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस होता है। वन अपॉन टू को अगर आप परसेंटेज में कन्वर्ट करो तो फिफ्टी परसेंट, जब आप डाई फेंकते हो तो फिफ्टी परसेंट चांस है या तो इवन नंबर आएगा या वो ऑड आएगा। मैं एक और एग्जाम्पल के साथ बताता हूँ। इसी तरह अगर आप ऑड पे आ जाओ, आप मैं बोलता हूँ कि यार अगर आपने डाई रोल करनी है और आपके पास एक ऑड नंबर आ जाए, अब इवेंट मेरे पास क्या है, ऑड नंबर आना। पहले इवेंट को छोड़ दो, आप सबसे पहले टोटल देखो क्या आउटकम आ सकते हैं, टोटल छह आउटकम आ सकते हैं, ठीक है। अब ऑड नंबर कितने तरीके से आ सकता है, आप डाई फेंकोगे या तो वन आएगा या थ्री आएगा या फाइव आएगा। डाई में ये तीन नंबर ही ऑड होते हैं, बाकी इवन नंबर होते हैं। इसका मतलब ये जो ऑड नंबर कितने तरीके से आ सकता है, तीन तरीके से आ सकता है, या तो वन आ जाएगा या थ्री आ जाएगा या फाइव आ जाएगा। तो इस ऑड को कितने केस फेवर कर रहे हैं, तीन केस फेवर कर रहे हैं। तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, थ्री अपॉन सिक्स, अगेन क्या हो जाएगी, वन अपॉन टू। अच्छा, अब मैं
सर ये जो इवन है, ये टाई रोल के अंदर ये जो इवन है, इसके अंदर जो थ्री आया है ऊपर, वो टू फोर और सिक्स की वजह से आया है ना?
हाँ इवन में टू फोर सिक्स, ऑड में वन थ्री फाइव, बराबर ही है दोनों।
अच्छा, फिर अब मैं प्रोबेबिलिटी की एक और चीज़ समझाने लगा हूँ आपको कि अगर आपने डाई रोल किया और मैं बोलूँ आपके पास नंबर आए, कोई भी नंबर आ रहा है जो कि लेस देन सेवन आए, इसके क्या चांसेस हैं मुझे बताओ। जब मैं डाई फेंकूंगा तो लेस देन सेवन नंबर आने के कितने चांसेस हैं? भाई हंड्रेड परसेंट चांस है। जब आप डाई फेंकते हो तो सेवन से कम ही नंबर आता है। डाई में कभी ऐसा हुआ कि आपका नंबर सेवन आ गया या सेवन से ग्रेटर आया? नहीं, जितने नंबर होते हैं डाई के ऊपर वो वन से लेकर सिक्स तक होते हैं। तो जब भी आप डाई फेंकोगे आपके पास नंबर हमेशा सेवन से कम ही आएगा। तो ये वैसे अगर आप सोचो तो इसके हंड्रेड परसेंट चांस है। प्रोबेबिलिटी में आप इसको वन कहते हो और आप फॉर्मूले से भी कैलकुलेट कर सकते हो कि भाई टोटल आउटकम कितने, सिक्स, और इस इवेंट को कितने केस फेवर कर रहे हैं। इवेंट क्या है कि सेवन से कम नंबर, डाई में सेवन से न, कम नंबर कितने होते हैं, छह के छह नंबर जो है वो सेवन से कम होते हैं, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, वन। तो यहां से आपने एक चीज सीखी कि मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी क्या हो सकती है, वन के बराबर हो सकती है। और वन प्रोबेबिलिटी का मतलब ये होता है <clears throat> कि ये इवेंट जो है ये लाजमी होगा, आप हंड्रेड परसेंट बिल्कुल गारंटी देके कह सकते हो ये चीज लाजमी होगी। जैसे अगर एक मैं डाई फेंकूंगा तो कुछ भी हो जाए सेवन से कम नंबर ही आएगा, ठीक है। और इसके बरक्स एक ऐसा इवेंट जिसके ना होने के हंड्रेड परसेंट चांस हो, जैसे आपने एक डाई रोल की और आपके पास बोला जाए कि नंबर जो है वो ग्रेटर देन सेवन आए। अब आपको पता है आप डाई को हजार दफा भी रोल कर दोगे सेवन से बड़ा नंबर कभी भी नहीं आ सकता। तो ये वो इवेंट है जिसको कोई भी केस फेवर नहीं कर रहा। अगर आप फॉर्मूला यूज करो तो आउटकम सिक्स है और इस इवेंट को कौन फेवर कर रहा है, जीरो केसेस। डाई पे ऐसा कोई नंबर नहीं है जो सेवन से ग्रेटर हो, इसका मतलब प्रोबेबिलिटी क्या है, जीरो। तो मिनिमम प्रोबेबिलिटी क्या हो सकती है, जीरो हो सकती है। और जीरो प्रोबेबिलिटी का मतलब क्या होगा कि ये इवेंट हो ही नहीं सकता, कुछ भी कर लो ये इवेंट नहीं होगा, ठीक है। तो यहां से आपने एग्जाम्पल भी देख ली, एग्जाम्पल भी डिस्कस होगी हमारी, और साथ साथ आपने ये भी देख लिया कि मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी वन होती है, मिनिमम प्रोबेबिलिटी जीरो होती है। अगर आप परसेंटेज में कन्वर्ट करो तो जीरो परसेंट से लेके हंड्रेड परसेंट तक ये प्रोबेबिलिटी होती है। तो प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला देख लिया, कॉन्सेप्ट देख लिया, डाई की तो ऑलमोस्ट आपने तकरीबन एग्जाम्पल देख ली है। अब थोड़ा मैं और आप लोगों को बताता हूँ, आ, कुछ प्रोबेबिलिटी में मजीद कॉन्सेप्ट होते हैं वो मैं पहले डिस्कस कर देता हूँ कि अगर दो इवेंट जो है वो एक साथ हो रहे हों, जैसे मैं आपको बोलूँ कि एक इवेंट है ए इवेंट और एक इवेंट है बी, ठीक है। मुझे बताओ कि अगर ये दोनों, मतलब ए यूनियन बी, ए और बी की प्रोबेबिलिटी क्या है कि या तो ए हो जाए या बी हो जाए, इनकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी? तो उसकी प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला ये होता है P of A plus P of B minus P of A intersection B. इसको आप ऐसे एडिशन प्रिंसिपल कहते हो। अब इसका मतलब ये होता है कि आपसे अगर बोला जाए कि या तो मैंने डाई फेंका, मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, इसको ज़्यादातर एग्जाम्पल आती नहीं है इसकी, जब इसकी एग्जाम्पल आती है तो वो डायरेक्ट ही दे रहे होते हैं कि पी ऑफ ए की वैल्यू दे देंगे, पी ऑफ बी की वैल्यू दे देंगे, इसकी वैल्यू दे देंगे और आपको बोलेंगे ए यूनियन बी निकालो। लेकिन मैं वैसे समझाने के लिए बता रहा हूँ ये है क्या चीज़ कि आपके कोई भी दो इवेंट है, जैसे अभी हम कार्ड्स की एग्जाम्पल पढ़ेंगे, एक इवेंट है कि डायमंड कार्ड आना, एक इवेंट है आ, क्लब आना। एग्जाम्पल ले लो, अगर मैं आपको बोलूं कि बताओ कि या तो डायमंड आए या क्लब आए, याद रखना यूनियन का मतलब और होता है, ये जो आपने अंग्रेजी का वर्ड पढ़ा हुआ है ना और, जिसको उर्दू में आप या कहते हो, कि या तो डायमंड आ जाए या क्लब आ जाए, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो लेट कर लो ए का मतलब डायमंड आना, बी का मतलब क्लब आना, ठीक है। ये आपको बात शायद अभी समझना है क्योंकि आपने कार्ड नहीं पढ़े हुए। तो कहने का मतलब ये कि या तो एक इवेंट हो या दूसरा इवेंट हो, इसकी प्रोबेबिलिटी आप कैसे निकालोगे, इस फॉर्मूले से निकाल रहे होगे। जबकि ये जो पी ए इंटरसेक्शन बी है, इसका मतलब है कि बताओ कि दोनों इवेंट एक साथ आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, कि ये इवेंट भी हो ये इवेंट भी हो, दोनों के एक साथ आने की प्रोबेबिलिटी बताओ। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि कोई भी दो इवेंट हैं और आपको बोला जाए कि यार ये दोनों इवेंट एक साथ आए, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या है। जैसे अभी मैंने डायमंड और इसकी एग्जांपल दी थी आपको कि डायमंड लेट कर लो इवेंट ए है, आपने कार्ड निकाला तो वो डायमंड का हो, और दूसरा इवेंट है कि आपने कार्ड निकाला वो क्लब हो, ठीक है। अब इनके एक साथ आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, तो उसके लिए फॉर्मूला क्या होता है कि आप निकालते हो P of A multiply P of B, मतलब दोनों की प्रोबेबिलिटी को आपस में क्या कर देते हो, मल्टीप्लाई कर देते हो। तो एक साथ आने की प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला क्या है कि आप दोनों की जो प्रोबेबिलिटी है उनको मल्टीप्लाई कर दो। अभी जब ये एग्जाम्पल्स आएंगी ना, ये बात आपको उस वक्त समझ आएगी, ये अभी इसको छोड़ दो, ये बिल्कुल हम एंड पे प्रोबेबिलिटी की एग्जाम्पल करेंगे तब आपको बात समझ आ जाएगी। एक साथ आने में आप मल्टीप्लाई करते हो और एक हो जाए या दूसरा हो जाए तो आप ये पूरा फॉर्मूला होता है। अब एक आखिरी चीज है जो इसको हम एंड पे ही रखते हैं, वहां पे एग्जाम्पल देके मैं आपको समझा दूंगा कि एक चीज होती है जिसको आप बोलते हो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट। ये वो इवेंट होते हैं जो एक साथ नहीं हो सकते। जैसे मैं एग्जाम्पल देता हूं, क्या ये पॉसिबल है कि आप एक कॉइन को टॉस करो, हेड भी आ जाए टेल भी आ जाए, क्या ये पॉसिबिलिटी है? नहीं। या तो हेड आएगा या टेल आएगा। हेड और टेल ऐसे दो इवेंट हैं जो एक साथ आ ही नहीं सकते, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। तो उन इवेंट्स को आप कहते हो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट, जो एक साथ हो ही नहीं सकते। एक और एग्जाम्पल, आपने डाई फेंका, आपके पास वन भी आ जाए, आपके पास फाइव भी आ जाए, क्या ये दोनों इवेंट एक साथ हो सकते हैं? नहीं। इनको आप क्या बोलोगे, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट। तो ये वो इवेंट है जो एक साथ नहीं हो सकते। तो फिर इनकी ये वाली चीज क्या होगी, इनकी एक साथ आने की प्रोबेबिलिटी जीरो हो जाएगी। तो एम सी क्यू ये भी आ सकता है कि ऐसे इवेंट जो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट है उनकी ये वाली चीज़ क्या होगी, जीरो के बराबर होगी, क्योंकि ये वाली चीज़ रिप्रेजेंट करती है एक साथ आने की प्रोबेबिलिटी को, और मैंने बताया कि ये इवेंट एक साथ आ ही नहीं सकते। जैसे आपसे बोला जाए प्रोबेबिलिटी बताओ कि आपने कॉइन को टॉस किया, आपके पास हेड भी आ जाए, आपके पास टेल भी आ जाए, तो जीरो प्रोबेबिलिटी है, ऐसे चांसेस ही नहीं है, जीरो चांसेस हैं कि आपके पास हेड भी आ जाए टेल भी आ जाए। ठीक है, अभी तीन फॉर्मूले जो हैं इसकी हम एंड पे एग्जाम्पल करेंगे। ये kind of seven point five का टॉपिक है, थ्योरी में डिस्कस कर रहा था इसलिए मैंने आप लोगों को भी बता दिया। तो इसकी एग्जाम्पल और एम सी क्यूज हम एंड पे मैं चार पांच करवा दूंगा ताकि आपको इनका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। ठीक है, तो इसके अलावा इनमें तो आपको क्लियर होगा। अब आखिरी चीज़ है उसको आप कहते हो कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट। फिर हमारी थ्योरी खत्म हो जाएगी, फिर हम एग्जाम्पल्स पे आ जाएंगे। कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट ये होते हैं कि जैसे मैं लिख रहा हूँ ना प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट ए, मतलब ए के होने के चांसेस बताओ। इसको मैं कैसे लिखूंगा, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए। और अगर आपसे बोला जाए ए के ना होने के चांसेस बताओ, तो फिर आप क्या लिखते हो, ए प्राइम लिख देते हो। ए प्राइम का मतलब क्या होता है कि ए के ना होने के चांसेस बताओ। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं आपको, अगर आपने डाई फेंका, आपने देखा था थ्री आने के कितने चांसेस थे, वन अपॉन सिक्स। और अगर मैं आप यहां आपसे मैं बोलूं कि थ्री ना आने के चांसेस बताओ, तो वो आप किस तरह निकालोगे। ठीक है, फर्क समझो जरा कि थ्री आने के चांसेस है वन अपॉन सिक्स, थ्री ना आने के चांसेस कितने हैं, ये कैसे आप निकालोगे। तो याद रखना ना आने को आप इस तरह लिखते हो, ए प्राइम भी लिखते हो, या आप ये वाली नोटेशन भी यूज कर लेते हो, क्या आप इसके ऊपर बार भी लगा देते हो। दोनों का मतलब होता है कि ये इवेंट ना होने के चांसेस बताओ। तो इसका सिंपल फॉर्मूला होता है कि वन माइनस ना होने के चांसेस, और इसको मैं अभी समझाता हूं आपको, इसको आप इस तरह भी लिख सकते हो। अब इसका मतलब क्या है, इसी एग्जाम्पल से लेते हैं। थ्री आने के चांसेस कितने हैं, वन अपॉन सिक्स। लेट कर लो ये इवेंट ए था, इसके आने के चांसेस थे वन अपॉन सिक्स। मैं आपसे बोलूं कि बताओ कि इसके ना आने के चांसेस, ना आने के चांसेस कैसे निकालोगे, वन में से माइनस कर दो इसको, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स माइनस वन फाइव, ये हो जाएगा फाइव अपॉन सिक्स। इसका मतलब इस इवेंट के ना आने के चांसेस कितने हैं, फाइव अपॉन सिक्स है। तो अगर आपको आने के चांसेस गिवन हो और आपको ना आने के निकालने हो तो आप ये वाला फॉर्मूला यूज करोगे, जस्ट वन में से माइनस कर देना। और अगर आपको आ, ना आने के चांसेस गिवन हो और आने के निकालने हो तो आप बस वन से माइनस कर दोगे। हर केस में आपने वन से माइनस करना होता है। और एग्जाम्पल के तौर पे मैंने आपको ये बता दिया था कि आने के वन अपॉन सिक्स चांसेस थे, ना आने के आपने किस तरह निकाले, वन से आपने माइनस कर दिया।